हेलो फ्रेंट्स, टेस्टी ट्रिट्स में आपका स्वागत है कचोडी तो आपने बहुत तरह की ट्राई की होगी एक बार आप इस प्याज की कचोडी को ट्राई कीजे बहुत ही खस्ता और टेस्टी कचोडी बनकर तैयार हुई थी इसे बनने के लिए गैस पर एक पैन रखें उसमें एक चमच जीरा, दो चमच धनिया, एक चमच सौफ और पांच से छे काली मिर्च डाल कर इसे भून लेना है गैस का फ्लेम लो कर दे लो फ्लेम पर ही इस मसालो को भूने मसालों को हमें 5-6 मिनट तक भून लेना है जैसे जैसे मसाला भूनेगा मसाला का कलर चेंज हो जाएगा और मसाला से एक अच्छी खुसबू आने लगे तब गैस का फ्लेम बंद कर दे मसाला जब अच्छी तरह से ठंडा हो जाएगा तो इसे ग्राइंडिंग जार में डाल कर इसका एक फाइन पाउडर तयार कर ले इस मसाला में हमें बीना पानी डाले ही इसे पीस लेना है पैन में तीन चम्मच बेसन डालेंगे और बेसन को भी हमें ड्राइ रोस्ट कर लेना है लो फ्लेम पर बेसन को हमें भून लेना है बेसन को भूनने वक्त बहुत डार्क कलर नहीं लाना है इसे लगातार चलाते हुए भूने बेशन को भूनने में तीन से चार मिनिट का समय लग जाता है जब बेशन का कलर हलका चेंज हो जाए तब गैस का फ्लेम बंद कर दे आज मैं प्याज की कचोड़ी बना रही हूँ इसलिए यहां अधिक क्वांटिटी में प्याज लेनी है मैंने यहां करीब साथ प्याज लिया है प्याज को मैं बारी काट ले रही हूँ साथ में तीन हरी मिर्च भी काट ली हूँ गैस पर पैन रख देना है और उसमें एक चम्मज तेल डाले तेल जब अच्छी तरह गर्म हो जाए तब आधा चम्मज जीरा डालेंगे और जीरा को चटकने दे उसके बाद कटी हुई हरी मिर्च डाल दे साथ में कटा हुआ प्याज डाल देंगे प्याज को हमें मीडियम हाई फ्लेम पर चलाते हुए अच्छी तरह भून लेना है प्याज का कलर देखिए धीरे धीरे चेंज होने लगा है इसे हमें अभी थोड़ी दिर और भूनना है प्याज को अच्छी तरह भूनने के बाद प्याज में अच्छा कलर आ गया है ताकि ये नीचे से जले ना एक चम्मच भुना हुआ मसाला डाल दे और साथ में बेशन को डाल दे अगर आपको इस टफिंग तीखा चाहिए तो थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल दे बेशन डालने से इस स्टफिंग में अच्छी बाइंडिंग आ जाएगी इस स्टफिंग में वन फोर्थ चम्मच मंगरेला यानी कॉलाँजी वन फोर्थ चम्मच अजवाइन वन फोर्थ चम्मच सौफ सौफ का इस स्टफिंग में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इसलिए आप साबुत सौफ जरूर डाले इस स्टफिंग को एक दो मिनट और भून ले स्टफिंग अच्छी तरह भून चुकी है इस स्टेज पर गैस का फ्लेम बंद कर दे स्टफिंग में आधा चमच आमचूर पाउडर डाले अगर आपके पास धनिया पत्ता है तो कटा हुआ धनिया पत्ता डाल दे आमचूर पाउडर को स्टफिंग में अच्छी तरह मिला देंगे स्टफिंग को थोड़ी दिर ऐसे ही छोड़ दे जिससे ये अच्छी तरह ठंडी हो जाए तब तक के लिए आटा गूत लेते हैं इसके लिए एक बर्तन लेंगे इसमें दो चम्मच गेहूं का आटा डाले मैं यह कचोरी गेहूं के आटा से बना रही हूँ वन फोर्थ कटोरी सूजी सूजी डालने से भी गेहूं के आटा से बनी यह कचोरी बहुत खस्ता बन कर तयार होती है इसमें वन फोर्थ चम्मच नमक डाले थोड़ी सी अजवाइन और तीन चम्मच गी डाले गी की जगर रिफाइंड भी डाल सकते हैं और आटा को हमें बिना पानी डाले ही अच्छी तरह मिला लेना है इस तरह आटा को जब अच्छी तरह मसल कर गूथेंगे तो कचोरी बहुत खस्ता बनेगी इसमें पानी डालते हुए हमें एक डो तयार कर लेना है आटा को अच्छी तरह मसलना है जितना हम हातों से मतेंगे कोचोड़ी उतनी ही अच्छी बनेगी गुथे हुए आटा के उपर घी लगाकर आटा को रेस्ट करने के लिए रख देंगे इधर स्टफिंग भी अच्छी तरह ठंडी हो गई है अब इसके छोटे छोटे बॉल्स बना लेते हैं इस तरह मुठी से दबाते हुए इसके बॉल्स बना ले स्टफिंग से हमें एक ही बार सारे बॉल्स बना लेने हैं स्टफिंग से कितने बॉल्स बने हैं कॉमेंट करके जरूर बताईएगा अब इसकी कचोडिया बनाते हैं आटा को हमें फिर से एक बार मसल लेना है जब भी रोटी या कचोडी बनाए आटा को रेस्ट करने के बाद अगर मसल लेंगे तो रोटी या कचोडी बहुत सौफ्ट बन कर तयार होती है इस आटा से एक मीडियम साइज का बॉल बना ले बॉल को अच्छी तरह चिकना कर ले अंगुठा से इस तरह दबाते हुए हमें एक कटोरी जैसा बना लेना है बीच में मोटा रखे और किनारे पतला रखे इसके अंदर प्याज की एक बॉल भर दे और उपर से अच्छी तरह सील कर दे सील करने के बाद बॉल को चप्टा कर देना है और फिर से अंगुठा से इस तरह दबाते हुए हमें एक कटोरी जैसा बना लेना है इस तरह जब कोई भी स्टफिंग वाली कचोरी तैयार करेंगे तो एक भी कचोरी फटेगी नहीं और फुली फुली बनेगी एक बार मैं आपको फिर से बता देती हूँ अंगुठा से दबाना है बीच में मोटा रखे और किनारे पतला अंदर स्टफिंग डाल कर सील कर दे स्टफिंग वाले बॉल को फिर से चिप्टा कर दे और अंगुठा से दबाते हुए एक कटोरी जैसा बना ले चार कचोरी की स्टफिंग हो गई है अब इसे फ्राई कर लेते हैं इसके लिए गैस पर एक कड़ाई रखें इसमें तेल डालेंगे तेल जब मीडियम गर्म हो जाए तब इसमें कचोड़ी को डाल कर फ्राई कर लेंगे कचोड़ी को हमें लो मीडियम फ्रेम पर फ्राई करना है ताकि ये अंदर तक पक जाए एक बार आप इस तरह प्याज की स्टफिंग वाली कचोड़ी बना कर देखिए जब एक तरफ से ये फ्राई हो जाए तब इसे पलट कर दूसरी तरफ भी फ्राई कर देंगे तेल की क्वांटिटी के अनुसार एक साथ दो से तीन कचोड़ी फ्राई कर लें एक बार आप इस प्याज की कचोड़ी को जरूर बनाईए आपको इसका टेस्ट बहुत पसंद आएगा जब कचोड़ी गोल्डेन कलर की हो जाए तब कचोड़ी को तेल से बाहर निकाल लेंगे इसी तरह हमें सारे कचोड़ी को तल लेना है मैं एक साथ तीन कचोड़िया फ्राई कर रही हूँ और तीनों कचोड़ी देखिए कितनी फुली हुई तयार हुई है अगर आपको मेरी यह रेसिपी पसंद आई तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक और सेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले मिलते हैं अब अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर और इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद